नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना हुमियोपैथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे उस स्थिति की जिस स्थिति में आप बहुत सारे लोगों को दफ्तर में देखते होंगे या चलने में देखते होंगे और वहाँ स्थिति है नीद नीद उन्हें आती तो है लेकि नीद उन्हें दिन में आती है रात भर वो जाकते है अगर यहाँ कंडिशन हो तो इस कंडिशन को जो scientific term है वह है नार्कोलेप्सी और नींद का जो काटिगरेशन है वो कहते हैं cat map sleep यह मरीज रात में जागता है और दिन में सोता है यहाँ एक बड़ी ही यहाँ एक बड़ी ही annoying situation होती है उस वेक्ति के लिए जो कहीं नौकरी कर रहा है कहीं काम कर रहा है कहीं पर बर्क कर रहा है चौक कर रहा है लेकिन अगर आप में यहाँ देखते हैं अपने में ऐसे की दिन में आप जागते हैं सोते हैं और रात में आप जागते हैं तो उसको ठीक करने की होमियोपेथिक यह बहुत कारगर दवाए हैं वो दवाए जो आपको रात में सुलाएंगे बढ़िया से और दिन में जलाएंगी हम आपको बताएंगे ऐसी 10 कारगर होमियोपेथिक दवाए सबसे पहले साथियों जान लेते हैं नार्कोलेप्सी होती क्या है नार्कोलेप्सी यानि कि रात में जागना, दिन में सोना और ड्रावजी और डलने स्पनी रहना नारकोल एपसी वहां condition होती है साथियों जिसमें की patient वहां रात भर जागता है और दिन में सोता है Normally यहाँ आपको एहसास नहीं होता है लेकिन यहाँ छोटी बात नहीं होती यहाँ बड़ी विमारी होती है आपको यहाँ बताना चाहता हूओ क्योंकि वक्त के साथ साथियों क्या होता है कि आपकी muscle tone भी खतम होने लगती है जो लोग रात में बहुत जादा जागते हैं उनको दिन में बहुत नीद आती है उनकी muscle की tonicity loss होने लगती है जिसको की cataplexy कहते हैं तो अब दो इस्तितिया हो गई साथियों पहली हो गई नारकोलेक्सी जिसमें आपकी muscular tone का loss नहीं है यानि कि आपको नीद तो दिन में आ रही है लेकिन आपके muscles में कोई फरक नहीं पड़ रहा उसकी working में कोई फरक नहीं पड़ रहा वो होती है नारकोप्लेक्सी 1 और जिसमें साथ में cataplexy जिन लोगों में हो जाती है यानि उनकी muscle tone भी चली जाती है उनकी voice भी गरबड़ा जाती है उनका मतलब चलने फिरने में भी दिक्कत होने लगती है जूमने लगते हैं उसको कहते हैं नारकोप्लेक्सी 2 यानि नारकोप्लेक्सी with cataplexy यहाँ एक खतरनाथ medical condition होती है क्योंकि आप इसमें deteriorate होते जाते हैं तो अगर हम लोग narcolepsy 1 में ही अपने को control करने हैं आज मैं उसी के आपको कारगर दवाय बताऊंगा तो आपको narco plexi 2 तक नहीं जाना पड़ेगा और अपनी मेहनत की कमाई का पैसा हमको या किसी और भी डॉक्टर को नहीं देना पड़ेगा बात कर लेते हैं साथियों symptoms की narcolepsy का जैसे मैंने बताया सबसे बड़ा symptom यह होता है रात बर जाग रहा है और दिन बर जूम रहा है सो रहा है नीद में है ड्रावलीनेस में डिजीनेस में है तो यहाँ एक symptom होता है और एक symptom साथियों तब होता है जब आपका muscle tone loss होने लगता है आपका जो आवाज है वो slurd हो जाती है आवाज ठीक से निकल नहीं पाती है आपका movement slow हो जाता है यहाँ सब होते हैं तो यहाँ cataplexy जोड़ जाती है तो यहाँ भी एक तरह की narcolepsy ही होती है साथियों नार्कोलेप्सी के कारण नार्कोलेप्सी के कारण साथियों exact cause unknown है लेकिन जो आज तकी research कहती है वहाँ यह कहती है कि हमारे brain में एक neurotransmitter होता है यहाँ जो transmitter होता है आपके sleep के लिए responsible होता है और जब आपके यहाँ transmitter neurotransmitter का brain में presence में disbalance हो जाता है तो आपको यहाँ नींद की समस्या आती है cataplexy वाले patients में यहाँ जादिया होती है जब यहाँ आपका hormone ठीक से secret नहीं हो पाता है लेकिन साथियों समस्या है तो उसका समधान भी है अगर आप रात में जाग रहे हैं दिन में सो रहे हैं तो आपको रात में सुलाने और दिन में जगाने की यानि नार्मल कुद्रती रोटीन पर लाने की कारगर homeopathic दवाएं हम आपको ऐसी 10 कारगर homeopathic दवाएं बताएंगे जो साइद आपके दिमाज में जो आपकी इस परिशानी को लेके जिसके लिए आपने आप वीडियो लॉग इन कर रहा है वाज चल रहे हैं उनसे आप बहार आएंगे और आप स्वस्थ हो जाएंगे और नार्कोलेपसी 2 तक नहीं पहुचेंगे नार्कोलेपसी 1 नहीं सही हो जाएंगे ऐसा हमारा प्रयास है एक बात बताना चाहेंगे साथियों जरूरी बात है कि देखे यहाँ एक emergency medical condition भी होती है cataplexy तो कोई भी दवा डॉक्टर की सला के ही लें बिना उसके सला के दवा ना लें हो सकता है आपको दवा सूट करें हो सकता है दवा ना सूट करें लेकिन कुसल्ची किस्सत आपको सही रा दिखाएगा चलते हैं साथियों इस सफर पर बताते हैं आपको नार्कोलेपसी को खतम करने की दस कारगर होमियोपेथिक दवाए साथियों नंबर एक दवा जो होमियोपेथी में आपके नार्कोलेपसी की कंडिशन की है यानि रात में जाग रहे हैं और दिन में सो रहे हैं इस कंडिशन की है वहाँ है सलफर आप सलफर वनियम की तीन खुराक पच-पच मेट के फासले पर ले सकते हैं या हर वो व्यक्ति ले सकता है जिसके cat map sleep हो यानि रात में वहाँ जागता हो दिन में वहाँ सोता हो तो sulfur उसकी drug of the choice है इसको weekly आप एक खुराक ले ले आप देखेंगे कि आप रात में सोईगे और दिन में जागींगे sulfur का मरीज को साथी वाम तोर पर मीठा खाना बहुत पसंद होता है नहाना उन्हें पसंद नहीं होता स्वस्थ पड़े रहते हैं थोड़े से dirty looking होते हैं अगर आप किसी में या symptom देख रहे हैं तो उसके लिए बहुत कारकर दबा है sulfur आप यहाँ दबा दे कर उनको स्वस्थ कर सकते हैं उनकी नींद को regulate कर सकते हैं और हाइपोप्रेटिन नाम का जो chemical होता है neurotransmitter brain में जिसके disbalance secretion से आपकी यह स्थिती होती है उसका secretion regular हो जाएगा और आप ठीक हो जाएंगे एक साथियों बहुत important symptom जो आपने देखा होगा अक्सर आप सरकारी दफ्तरों में खास तवर से गए होंगे तो लोग कुर्सियों पे सोते मिले हो बैठे बैठे सो गए अगर यह से तीयों साथियों कि आपको इतनी नींद आती हो क्योंकि आप कुर्सियों बैठे बैठे सो जाते हो तो इसको ठीक करने की उमियोपैठी पे बहुत कारगर दबा है कालीड रोमेटम आप कालीड रोम 200 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले ले यहाँ दबा आपके यह जो बैठे बैठे सोने की दिन में कैफियत इसको खतम करेगी रात में बढ़िहा निंद लाएगी और आपके जो भरवर बेज़ती हो जाती है आपके कोलीग और कस्टमर आपको कुछ कह देते हैं वहाँ भी ठीक हो जाएगा या आपका अधिकारी आपको कह देता है वहाँ ठीक हो जाएगा और आप बढ़िहा दिन में काम करेंगे और रात में सोईगे एक साथी वह आती है कि रात में आप जागते हैं और जागने का बहुत बढ़ा कारण होता है कि आपका दम गुटने लगता है आपको सफोकेशन महसोसेने लगता है आपकी ब्रीदिंग यानि सांस फूलने लगती है तो अगर याइस्थिति आप में है और आप रात भर जाकते हैं इस कारण से और दिन में आपको नींड आती है डावजीनेस रहती है तो उसको ठीक करने के हुमियोपेटी पे बहुत कारगर दबा है अमोनियम कार्ब निकब आप अमोनियम कार्ब 200 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार एक हफते तक ले सकते हैं अगर आपके यहाइस्थिति है इससे आपकी सास भी रेगुलेट होगी ब्रीधिंग भी नॉर्मल होगी और आपका रात का जागना भी बचेगा अमोनियम कार्ब के साथ यह दो और बड़े अच्छे सिम्टम्स होते हैं पहला यह कि अमोनियम कार्ब के मरीज को खुनाना रोक देते हैं या दवा रोक देती है तो अमोनियम कार्ब बहुत अच्छी दवा है आपके ब्रीधिंग को रेगुलेशन करने के लिए और रात में आपको गहरी नींद लाने के लिए एक सितिति सातियों आती है दिन में जब आपको ड्रावजीनेस आती है नारकोलेशी में तो आप को चलते चलते सो जाए या इस्तिति हो अगर या इस्तिति है तो इसको ठीक करने की विए पेच्छी बहुत कारगर दवा है दवा का नाम है चलिदोनियम मेजस आप चलिदोनियम का मदट इंचर दस बून सुबा साम पी सकते है अगर आपको दिन में इतनी ड्रावजीनेस आती हो कि आप चलते चलते सोने की स्तिति में आ जाते हो तो आप चलिदोनियम दवा ले यह दब आपके लिवर को भी मजबूत करेगी इनफैक्ट या किंग आफ लिवर है और आपको ताकत देगी और दिन की ड्रावजीनेस आपकी खत्म करेगी एक स्तिति साथियों आती है कि रात में तो आप जागते हैं और दिन में जब आप खाना खाते हैं उसके बाद आप सो जाते हैं या आपको अपना लंच लेने के बाद सोना ही सोना है तो अगर या इस सिति आप में हो तो इस सिति को ठीक करने की होमियोपैटि यह बहुत अच्छी दवा नैटरम यूराटिकम है आप नैटरम यूर वानियम की तीन फिर साच्छी किस सिति आती बहुत लोगों में जैसे ही लेटने गए उनका दब उठने लगा, सफोकेशन होने लगा वो जाग गए और दिन में ऐसा नहीं होता है तो अगर किसी के या सिति हो कि रात में उनको सफोकेशन लगता हो उसास लेने में वह जाग जाते हो, लेटने से उठ जाते हो और पिर डरते हो दुबारा लेटने से तो उसे सिति को ठीक करने की होगे उपेथी में बहुत अच्छी दवा है और दवा का नाम है कैडमियम सल्फिलेटम कैडमियम 30 पावर में दो दोबून दिन में तीन बार आप ले सकते हैं जो कि अगर आपको यहां सिकायत हो यहां दवा आपकी रिस्क्यू के लिए आएगी और आपको ठीक करके गहरी नीन दिलाएगी एक इस्टिती साथियों आ सकती किसी के सामने की कि दिन में उनको नौकरी में इतना ज़्यादा काम पड़ा जब आप जॉप कर रहे तो इतना ज़्यादा मिंटल लेवर है कि आप दिमागी तोर पर इतने ठंग जाते कि रात में सो नहीं पाते हम लोग आम तोर पर यह फ्रेजी उस करते हैं सब्सक्राइब तो इसे सिति को ठीक करने की और दिन में आपको तरो ताजा रखने की बहुत अच्छी दवा हायोसाइमस है हायोसाइमस 200 नाईगर 200 पावर में दो दो बहुन दिन में तीन बार आप ले सकते हैं अगर आप के दिन में इतना mental exertion होग आपको रात में नीद ना आती हो हायोसाइमस के पेशेंट के थोड़ा सा लेशिविस मेनिया होता है याने की नियूडीटी उसको पसंद होती है एक ही बात को बार बार रिपीट करता है और दिन में वहाँ सुस्त बना रहता है तो हायोसाइमस आपको ठीक करके आपको चेतन रता लाएगी एक सिती साथियों आती रात में नीद ना आने का कारण कि आपको लगता आपकी धड़कर रुख जाईगी आपको हर डिजीजेज है आपको दिल की बिमारिया है और आपको लगता है रात में सोई तो हम सुबा नहीं उटपाएंगे इसलिए आप रात में जागते फिर दिन में आप मज़े से सोते या जूमते रहते तो अगर यहां इस्टिती हुआ आपको डर लगता हो अपने हर डिजीजेज को लेके और वापस पुना इस दुनिया में ना जागने को लेके सुबा तो डर को खतम करने की और रात में बढ़िया निंदे लाने की बहुत कारगर दवा है डिजीटेलिस पर पुरिया आप डिजीटेलिस दो सो पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले ले यहां दवा आपको बढ़िया साउंट स्लीप रात में देगी आपकी हट की कंप्लेंट्स को भी ठीक करेगी और आपके जीवर में खुशाली लाएगी एक सिती आती है साथियों किसी के सामने कि दिन में सोना ही सोना है तो अगर यहां सिती आप में है कि आपको दिन में सोना ही सोना है तो उसको ठीक करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है साइमेक्स आप साइमेक्स दो सो पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते है यहां दबा आपको दिन में नींड आने की ख्वाईश को खतम करेगी और आपको रात में बढ़िया सुला के दिन में आपको फ्रिश बनाएगी एक स्थिती सातियों आती है कि मरीज हर समय सोना चाहता है पूरे दिन कोई काम ही नहीं करना चाहता है एक तो होती है आपको काम की ख्वाईश हो और एक होती है आपको काम की ख्वाईश नहीं आप दिन भर पढ़े हुए जिसे कहते हैं बड़े बुजूर यूज करते हैं साब वो पढ़े रहते हैं अब पस्तर पर बस तो अगर यहाँ स्थितियों सातियों तो आपके इस फिरेश को खतम करने के लिए इस लाइन से आपको बाहर करने की बहुत अच्छी दवा हो में पर दीमें इंडोल आप इंडोल थर्टी दो दो बून दिन में तीन बाहर ले ले यहाँ दवा आपको इस इस्थिति से निकालेगी कि आपके काम की भी अनिच्छा है और पड़े सोते रहते हैं कि आपके काम की इच्छा भी पैदा करेगी और आपको रात में बढ़िया सुला के दिन में आपको इलाइट एक्टिव और तेश बनाएगी एक इस्थिति साती आती है कि साम को आपको 5-6 बजे गुस्सा आया और उसका आप रात भर नहीं सोया ऐसा आप में रोज हो रहा है कि साम को आपको गुस्सा बहुत आता है और उसके आप रात भर नहीं सोते फिर दिन में आप जुमते रहते हैं तो अगर यह सित्य आप में है तो इसको ठीक करने के उग्में पहती हैं। बहुत कारगर दबाव फॉस्फोरस है। आप फॉस्फोरस वनियम् की तीन खुराक विक्ली ले सकते हैं या दे सकते हैं किसी को जो की रात में साम को गुशा करते हो रात भंना सोते हैं। फॉस्फोरस बाल धरने से रोकने की लिए बहुत अच्छी दवा है और फॉस्फोरस के मरीज को ठंडी चीजें खाना बहुत पसंद होता है वह खाना भी बिल्कुल ठंडा करके खाता है तो अगर आप में याज सिम्टम है तो फॉस्फोरस आपकी दवा है आप फॉस्फोरस लेके स्वास्त लाप लाप कर सकते हैं एक इस्थिती आती साथियों बहुत लोगों में कि वो रात के पहले पहर में तो सो लेते लेकिन बात के पहर में जाकते रहते हैं तो अगर यहाँ इस्थिती हो कि आप रात में जल्दी सो जाते हो लेकिन दो बजे रात में उड़ जाते हों फिर आप रात बर जाकते राते हों फिर सुबह आपको नीद आती हो तो अगर यहाँ आपके साइकिल है नीद का तो इस साइकिल को ठीक करने के हुँए और पैथी में बहुत कारगर दवा है काली कार्बोनिकम आप काली कार्ब 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं यहाँ दवा आपके यह रात को जो दो बज़े के बाद नीन नहीं आती उसको नीन को लाएगी और आपको संतुष्ट करेगी एक इस्थिती आती है साथी यह किसी के सामने आ सकती है और आकोलेप्सी में या जो रात में जाद में और दिन में सौने के आदत है उसमें कि व्यक्ति रात भर दुखी रहता है और रात भर जाता रहता है और raspा उसको नीन राती है तो अगर यहाँ इस्थिती आप में है तो हिस्टिथी को थीक करने के हुमे पेटी में बहुत कारगरतवा है साइकलामेंड, आप साइकलामेंड दोडो मूं दिन में टीन बार हर वो व्यक्ति आप या कोई वक्ति ले सकता है जिसको के रात भर दुखी रहता हो उसके आखों के नीचे काले गेह रहे हो रात भर वो जाकता हो और दिन में वो सोता हो एक इस्थिती आती है साथी हो आपको रात में नीद ना आने कि रात में आपकी सारी सोच और तकलीफे बढ़ताती हो तो अगर यहाँ इस्थिती हो कि रात में आपकी सोने के बाद सारी आपकी जज़वा, सारी तकलीफे, सारे बिचार आपके मन में आने लगते हो और आप जग जाते हो, रात बर ना सो पाते हो तो उस इस्तिती को ठीक करने की हुमियोपैती में बहुत कारगर दवा है लिकैसिस आप लिकैसिस वरियम के तीन खुराग पचपच मिट के फासले पर हाप या हर कोई व्यक्ति ले सकता है जिसको रात में सोने के बाद तकलीफे बढ़ती हो और उसे जागना पड़ता हो उसे अपने सारे बिचार रात में याद आ जाते हो वह जार उसको रात बाद सुने ना देते हो लिकैसिस का मरीज साथियों नॉर्मलि उसकी टंग में ब्लू टिंट आपको मिलेगा और उसे बोलने की बहुत आदत होती बहुत टॉकेटिव होता है तो अगर या इस्तिति आ हो तो लिकैसिस आपको क्योर करने की दवा है यहां दवा आपको पूरी तरह ठीक करके आपको खुशाल बनाईगी एक साथियों इस्तिति आती है किसी मरीज को आ सकती है कि रात में सोय और सांस रुपी यह इस्तिति होती है बड़ी कॉमन इस्तिति है और इस्तिति को निपटने की बहुत कारकर दवा हुमियोपैथी में ओपियम आप ओपियम दो सो पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं यहां दवा आपको रात में सोने के बाद जो दम गुटने की इस्तिति उसको ठीक करके आपको फिट कर देगी इस्तिति सातियों किसी के सामने आ सकती कि रात में लेटे तो सारी तक्रीफे बढ़ गई सांस से रिलेटेड तो अगर आपका रेस्पाइरेटरी सिंटम्स लेटने पे रात में बढ़ते हों आपको सोने ना देते हों और सुबह आप कमफर्टिबली फिर सोते हों तो उससे सिति को ठीक करने की हुम्योपैती में बहुत करगर दवा है इस्पाइजिया आप इस्पाइजिया थाटी दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं यहाँ दवा आपके सिंटम्स को ठीक करेगी नारमल करेगी और आपके रेस्पाइजिया शिंटम्स को भी ठीक करके आपको रात में बढ़ी हानीन दिलाएगी यह साथियों को दवाई थी नार्कोलिफ्सी की यहनी रात में जागने और दिन में सुने की समस्या को खत्म करने की अगर आपके मन में सातियों कोई query हो तो आप हमारे WhatsApp नंबर पर अपनी query WhatsApp कर सकते हैं नीचे notification panel में दिया गया है या फिर आप YouTube notification में अपनी query को लिख सकते हैं एक चीज सातियों बता दे नार्कोलेपसी का जो नार्कोलेपसी 2 होता या एक खतरनाक स्टेज होती है जिसमें कैटापसी जुड़ी होती है जो आपने आपको इस वीडियो में बताया इसलिए आप कोई भी दवा इस तरह का आपको symptoms आए तो डॉक्टर से पूछ के प्रिस्क्राइब करा के ही दवा ले वीडियो साथियों अगर आपको लापकारी लगा हुए समाज के लिए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजेगा आपने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा और उसे सब्सक्राइब कराने को प्रिद कीजेगा और बल आइकन को क्लिक करके हमारा सबसे पहले सबसे नया वीडियो प्राप्ट करते रहेगा आपका साती हो हमाई साती देर रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद की वसा आपका लोग वीडियो मैस जिस अ हो भीडियो की दयए्ट साउंस पहां आपका सामल की भीडियो कि अनिमने रिषनेश आप नगनने जय झाप अंद। कि आपने फिर्बेंट कर दिय दिय को कि आप सुरिब श से मुटबंग है